नमस्कार, मैं हूं पंडित नरेश नाथ। आज के इस एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आपको हमारे चैनल पर, हमारे ब्लॉग पर मिलेंगे ऐसे दिव्य अचूक तांत्रिक टोटके, वैदिक ज्योतिष, लाल किताब, वास्तु शास्त्र के ऐसे उपाय जिनको कर आप अपने जीवन में आ रहे सभी प्रकार की समस्याओं को पल भर में दूर कर सकते हो। इसके लिए आपको हमारे द्वारा बताए गए उपाय को सावधानी पूर्वक करना होगा। मेरा प्रयास रहता है कि आपको समर्थ बना सकूं, जिससे आपकी आध्यात्मिक और भौतिक उन्नति हो सके। आज के इस एपिसोड में हम आपको बताने जा रहे हैं, हमारे शास्त्रों में सूर्य को गृहपति के साथ सूर्य नारायण की संज्ञा दी गई है। सूर्य को भारतीय वैदिक ज्योतिष में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। धर्म ग्रंथों में सूर्य को देवता माना गया है, जिसके अनुसार सूर्य समस्त जीव जगत के आत्मा कारक माना जाता है। इसके द्वारा व्यक्ति को जीवन, ऊर्जा एवं बल की प्राप्ति होती है। धार्मिक मान्यता के अनुसार सूर्य महर्षि कश्यप के पुत्र हैं। इनकी माता का नाम अदिति होने के कारण सूर्य का एक नाम आदित्य भी है। ज्योतिष में सूर्य ग्रह को आत्मा का कारक कहा गया है। इसके चिकित्सीय और आध्यात्मिक लाभ को पाने के लिए लोग प्रातः उठकर सूर्य नमस्कार करते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार रविवार का दिन सूर्य ग्रह के लिए समर्पित है, जो कि सप्ताह का एक महत्वपूर्ण दिन माना गया है। ज्योतिष के अनुसार सूर्य जब मेष राशि में प्रवेश करता है तो वह धार्मिक कार्यों के लिए बहुत ही शुभ समय होता है। इस दौरान लोग आत्म शांति के लिए धार्मिक कार्यों का आयोजन कराते हैं तथा सूर्य की उपासना करते हैं। विभिन्न राशियों में सूर्य की चाल के आधार पर ही हिंदू पंचांग की गणना संभव है। जब सूर्य एक राशि से दूसरी राशि में गोचर करता है तो उसे एक सौर मास संक्रांति कहते हैं। राशिचक्र में बारह राशियां होती हैं, अतः राशिचक्र को पूरा करने में सूर्य को एक वर्ष लगता है। अन्य ग्रहों की तरह सूर्य वक्री नहीं करता है। सूर्य हमारे जीवन से अंधकार को नष्ट करके उसे प्रकाशित करता है। ये हमें सदैव सकारात्मक चीजों की ओर प्रेरित करता है। इसकी किरण मनुष्यों के लिए आशा की किरण होती है। साथ ही यह हमें ऊर्जावान रहने की प्रेरणा देता है, जिससे हम अपने उद्देश्य को पाने के लिए अनवरत रूप से कार्य करते रहे हैं। सूर्य के विभिन्न नाम आदित्य, अर्क, अरुण, भानु, दिनकर, रवि, भास्कर, दिनेश, किरणापति आदि। सूर्य की प्रकृति। सूर्य नारंगी रंग का शुष्क, गर्म, आग्नेय और पौरुष प्रवृत्ति वाला ग्रह है। दिशाओं में ये पूर्व दिशा का स्वामी होता है, जबकि धातुओं में ये तांबा और सोने का स्वामी होता है। वैदिक ज्योतिष में सूर्य का महत्व। वैदिक ज्योतिष में सूर्य ग्रह जन्म कुंडली में पिता का प्रतिनिधित्व करता है, जबकि किसी महिला की कुंडली में यह उसके पति के जीवन के बारे में बताता है। सरकारी सेवा क्षेत्र में सूर्य उच्च व प्रशासनिक पद तथा समाज में मान सम्मान को दर्शाता है। ये लीडर, नेतृत्व करने वाला का भी प्रतिनिधित्व करता है। यदि सूर्य की महादशा चल रही हो तो रविवार के दिन जातकों को अच्छे फल मिलते हैं। सूर्य सिंह राशि का स्वामी है और मेष राशि में यह उच्च होता है, जबकि तुला इसकी नीच राशि है।
शारीरिक रूपरेखा, जिस व्यक्ति की जन्म कुंडली में सूर्य लग्न में हो तो उसका चेहरा बड़ा और गोल होता है। उसकी आंखों का रंग शहद के रंग जैसा होता है। व्यक्ति के शरीर में सूर्य उसके हृदय को दर्शाता है, इसलिए काल पुरुष कुंडली में सिंह राशि हृदय को दर्शाती है। सूर्य पुरुषों की दाईं आंख और स्त्रियों की बाईं आंख को दर्शाता है। रोग, यदि जन्म कुंडली में सूर्य किसी ग्रह से पीड़ित हो तो ये हृदय और आंख से संबंधित रोगों को जन्म देता है। यदि सूर्य शनि ग्रह से पीड़ित हो तो यह निम्न रक्त दाब जैसी बीमारी को पैदा करता है, जबकि गुरु से पीड़ित होने पर जातक को उच्च ब्लड प्रेशर की शिकायत होती है। ये चेहरे में मुहासे, तेज बुखार, टाइफाइड, मिर्गी, पित्त की शिकायत आदि बीमारियों का कारक होता है। सूर्य की विशेषताएं। यदि जन्मपत्री में सूर्य शुभ स्थान पर अवस्थित हो तो जातक को इसके शुभ परिणाम परिणाम मिलते हैं। सूर्य की यह स्थिति जातकों के लिए सकारात्मक होती है। इसके प्रभाव से लोगों को मनवांछित फल प्राप्त होते हैं और जातक स्वयं के अच्छे कार्यों से प्रेरित होते हैं। जातक का स्वयं पर पूरा नियंत्रण होता है। बली सूर्य, ज्योतिष में सूर्य ग्रह अपनी मित्र राशियों में उच्च होता है, जिसके प्रभाव से जातकों को अच्छे फल प्राप्त होते हैं। इस दौरान व्यक्ति के बिगड़े कार्य बनते हैं। बली सूर्य के कारण जातक के मन में सकारात्मक विचार पैदा होते हैं और जीवन के प्रति वह आशावादी होता है। सूर्य के प्रभाव से व्यक्ति अपने जीवन में प्रगति करता है और समाज में उसका मान सम्मान प्राप्त होता है। ये व्यक्ति के अंदर अच्छे गुणों को विकसित करता है। बली सूर्य के प्रभाव लक्ष्य प्राप्ति, साहस, प्रतिभा, नेतृत्व क्षमता, सम्मान, ऊर्जा, आत्मविश्वास, आशा, खुशी, आनंद, दयालु, शाही उपस्थिति, वफादारी, कुलीनता, सांसारिक मामलों में सफलता, सत्य, जीवन शक्ति आदि को प्रदान करता है। पीड़ित सूर्य के प्रभाव अहंकारी, उदास, विश्वासहीन, ईर्ष्यालु, क्रोधी, महत्वाकांक्षी, आत्मकेंद्रित, क्रोधी आदि बनाता है। सूर्य से संबंधित कार्य, व्यवसाय, सामान्य तौर पर सूर्य जीवन में स्थायी पद का कारक होता है। ये हमारी जन्मपत्री में सरकारी नौकरी को दर्शाता है। यदि जिस नौकरी में सुरक्षा भाव सुनिश्चित होता है, वहां पर सूर्य का आधिपत्य भी सुनिश्चित होता है। कार्यक्षेत्र में सूर्य स्वतंत्र व्यवसाय को दर्शाता है। हालांकि किसी व्यक्ति का करियर कैसा होगा, ये सूर्य की दूसरे ग्रहों से युति या संबंध से ज्ञात होता है। यहाँ कुछ ऐसे कार्य व व्यावसायिक क्षेत्र हैं जो सूर्य से संबंधित हैं। प्रशासनिक अधिकारी, राजा अथवा तानाशाह। उपज गेहूं, बादाम, मिर्च, विदेशी मुद्रा, मोती, केसरिया, जड़ी आदि। बाजार, सरकारी देनदारी, स्वर्ण, रिजर्व बैंक, शेयर बाजार आदि। पेड़ पौधे, कांटेदार पेड़, घास, नारंगी के पेड़, औषधीय जड़ी बूटियों आदि। स्थान, वन, पहाड़, किले, सरकारी भवन इत्यादि। जानवर और पक्षी, शेर, घोड़ा, सुअर, नागिन, हंस आदि। जड़, बेलमूल, रत्न माणिक्य, रुद्राक्ष, एक मुखी रुद्राक्ष। यंत्र, सूर्य यंत्र, रंग, केसरिया। सूर्य के मंत्र। ज्योतिष में सूर्य ग्रह की शांति और इसके अशुभ प्रभावों से बचने के लिए तथा शुभ फल प्राप्ति के लिए ज्योतिष में कई उपाय बताए गए हैं।
जिनमें सूर्य के वैदिक, तांत्रिक और बीज मंत्रों का अनुष्ठान विशेष है। सूर्य का वैदिक मंत्र, ओम आकृष्णेन रजसा वर्तमानो निवेशयन्नमृत मर्त्यम च हिरण्ययन सविता रथेन देवो याति भुवनानि पश्यन्। सूर्य का तांत्रिक मंत्र, ओम घृणी सूर्याय नमः। सूर्य का बीज मंत्र, ओम ह्रा ह्रीं ह्रौं सः सूर्याय नमः। ज्योतिष में सूर्य को किस कारण ग्रहपति की संज्ञा दी गई है, यह आपने समझ ही लिया होगा। हमारी पृथ्वी पर सूर्य के द्वारा जीवन संभव है, क्योंकि सूर्य प्रकाश और ऊर्जा का प्रतीक है, इसी से जीवन गतिमान होता है। इसी कारण सूर्य को समस्त जगत की आत्मा कहा जाता है। अगले वीडियो में विभिन्न भावों में सूर्य के फलों की व्याख्या करेंगे। आप ऐसी ही रोचक ज्योतिष जानकारियां हर रोज प्राप्त करना चाहते हैं तो हमें ज्वाइन करना ना भूलें। आपको हमारे द्वारा दी गई आज की जानकारी अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों और परिचितों एवं व्हाट्सएप और फेसबुक मित्रों के साथ नीचे दिए गए शेयर के बटन के माध्यम से अवश्य शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ ले सके, क्योंकि आपका एक शेयर किसी की पूरी जिंदगी को बदल सकता है। दिल और इस जानकारी को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने में हमारी मदद करे। हर रोज कुछ नया सीखे, हमसे जुड़े। फेसबुक पेज लाइक करें, इंस्टाग्राम चैनल से जुड़े। कुछ पूछना है तो व्हाट्सएप पर मैसेज करें या सुबह 10 से दोपहर 12 बजे तक फोन कर जानकारी ले सकते हो। यूट्यूब चैनल अभी वीडियो देखे। यदि आप हमारी कोई पोस्ट छोड़ना नहीं चाहते हैं तो हमारा फेसबुक पेज को अवश्य लाइक कर ले। यदि आप हमारी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारा यूट्यूब चैनल अवश्य सब्सक्राइब कर ले और बेल के बटन भी दबा दे। यदि आपके मन में हमारे लिए कोई सुझाव या जानकारी है या फिर आप इस चैनल पर अपना प्रचार करना चाहते हैं तो हमारे संपर्क बॉक्स में डाल दे, हम जल्द से जल्द उस पर प्रतिक्रिया करेंगे। हमारे ब्लॉग को पढ़ने, वीडियो को दोस्तों में शेयर करने के लिए आपको हृदय से धन्यवाद। जय महाकाली, हर हर महादेव।